हाउ रूचेंज कीबार्ड इन एनी वानप्लास सेरीज नमस्कार दोस्तो अगर आप सभी का तिकराज यूटूब चैनल पर तो दोस्तो आज की वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने वानप्लास के रिवाइस में कीबार्ड चेंज कैसे कर सकते हैं तो दोस्तो अगर आपको कीबार्ड चेंज करना है तो आप इस वीडियो को आन तक जरूर देखेगा ठीक है मैं आपको बताऊंगा कैसे आपको चेंज करना होगा अगर दोस्तों आपके पास जो डिफोल्ट कीबोर्ट है ठीक है आपके oneplus की mobile पर और वह आपको पसंद नहीं कि आपको कुई दूसरा कीबॉर्ट करना है चेंज करना है तो आपको यह वीडियो देख लेना है और उसके वाद आपके लिए असानी हो जाएगा ठीक है लेकिन उससे पहले आप पहले तो यहाँ पे एक एप्लिकेशन यानि कि कीबॉर्ट डाउनलोड कर लिजेगा ठीक है कीबॉर्ट डाउनलोड करने के लिए आपको गूगल प्ले स्टोर चाहिए होगा और वहाँ पे जाके कोई भी एक कीबॉर्ट ले सकते मैंने स्विफ्ट की इंस्टॉल कर रखा है और उसी को चेंज करकी भी बताऊंगा लेकिन उसके लिए दोस्तों आपको वीडियो आन तक देखना होगा साधे साथ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लिजेगा अगर आप ऑनलाइन पेसा कामाना चाते है तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा चलिए दोस्तों वीडियो ठीक है तो मेनेच कीबोर्ट में जाए अगर आप देख पा रहा है यहाँ पर मेनेच कीबोर्ट उसके बाद आपको यहाँ पर जाना है इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कीजिए ठीक है अब दोस्तों आप जाएए अपने मोबाइल के मेसेज पर उसके बाद आप यहाँ पर एक कोई भी मेसेज ओपेंड करके अपना कीबोर्ट को चेक कर ले यहाँ पर दोस्तों आपको दिख जाएगा तो मुझे सेलेक्ट करना होगा यह ठीक है तो उसके लिए मुझे जाना है डिफॉल्ट कीबोर्ट में उसके बाद Microsoft Swift की यहां पर सेट कर दिया है और उसके बाद इसको यहां पर सेलेक करके फिनिश आप कर देते हैं तो इसको बेक करते हैं ठीक है उसके बाद दुबारा से एक बार जाके चेक करते हैं यहाँ तो दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना होगा आपको ठीक है उसके बार आपने आप चेंच हो जाएगा तो जो सेटिंग में आपको शो क करके बताया है उसी को फॉलो कर ले और उसके बाद दोस्तों इस प्रकार से चेंज हो जाएगा का keyboard ठीक है तो अगर आपको keyboard change करना है कोई भी keyboard पस항ने add कर ना चाहते है आपकी keyboard में तो उसको download करें और उसके बाद इस तरीके से change करें तो यह है दोस्तो keyboard change करने کا तरीका और जोस्तो यहाँ पर अगर आपको by default सेट करना है तो same setting आपको फॉलो करना होगा ठीक है तो यह था दोस्तों कीबार्ड चेंज करने का तरीका उमीद करते हैं आपको वीडियो पसने होगा थैंक्स फूर वाचिंग